Hello guys, welcome back to my channel Learning Tips. In my last video I was explained you the agriculture sector and this video I am going to explain you industrial sector. Last video में हमने एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस भी करी थी। वो कॉलोनियल पीरियड था, ब्रिटिश पीरियड था, उसमें एग्रीकल्चर सेक्टर की क्या कंडीशन थी, किस तरीके से उसके डीमेरिट्स थे और मेरिट्स थे। लेकिन इस वीडियो में हम लोग industrial sector के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर वही है आपका on the eve of independence, but part इसका टू है। सबसे पहले हम बात करते हैं industrial sector की। Industrial sector की अगर हम बात करें तो कॉलोनियल पीरियड में हमें जाना पड़ेगा, यानी कि back to the British rule, British rule यानी कि ब्रिटिश टाइम में जाना पड़ेगा और वहाँ पर जा कर के देखना पड़ेगा जिस तरीके से एग्रीकल्चर सेक्टर था उसी तरीके से अब industrial sector की कहानी पढ़ेंगे। Industrial sector की अगर हम बात करें तो उस पीरियड में industrial sector बहुत बुरे हालात में था। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इंडिया जो था वो बहुत ज़्यादा फेमस था, उसकी रेपुटेशन बहुत ही ज़बरदस्त थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो रॉ मटेरियल था वो बहुत ही ज़बरदस्त मिला करता था। रॉ मटेरियल चाहे वो आपका लोकल कॉटन हो, चाहे आपका सिल्क हो, चाहे वो आपका जूट हो, चाहे उसके साथ साथ आपका हैंडीक्राफ्ट हो। हैंडीक्राफ्ट का आपको पता ही है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि इंडिया की जो रेपुटेशन थी वो बहुत ज़बरदस्त थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो क्राफ्ट पर्सन्स थे, जो यहाँ पर क्राफ्ट किया करते थे उसकी, या ब्रास का जो काम हुआ करता था वो बहुत ही यूनिक हुआ करता था और उसको पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़बरदस्त रेपुटेशन मिली थी। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो मोटिव था वो मोटिव यही था कि इंडिया के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन, जो इंडिया का इंडस्ट्रियलाइजेशन है उसको ख़त्म करना है और अपने इंडस्ट्रियलाइजेशन को यहाँ पे वापस अपने पैर मजबूत करने हैं। और इसी प्रोसीजर को लेकर के उन्होंने सबसे पहले इंडिया का जो रॉ मटेरियल था, यानी कि जो प्राइमरी प्रोडक्ट थे, उसकी जो क्वालिटी थी, उसकी जो प्रॉफिट था, उसको एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया, यानी कि उसको ख़त्म करना शुरू कर दिया, चाहे वो कॉटन हो चाहे वो जूट हो। उसके बाद उन्होंने जो इंडिया की जो मार्केट थी इंटरनेशनल लेवल पर उसको ख़त्म करना शुरू किया। वो मैंने आपको बता दिया था कि डिस्क्रिमिने-, डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी को अपनाया और डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी को अपना करके उन्होंने हमारे जो industrial sector था उसको भी ख़त्म कर दिया। अब industrial sector के कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं हाईलाइट करूँगा, वो हैगा नेक्स्ट पेज पर। ये आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ क्योंकि काफ़ी देर तक फर्स्ट पेज यहाँ पर रुका रहता है, तो आप इस पेज को कॉपी डाउन करें अपने नोटबुक में ताकि आपके नोट्स साथ के साथ प्रिपेयर होते रहे। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज में सबसे पहला जो हमारा पॉइंट आता है वो आता है डिके ऑफ हैंडीक्राफ्ट। हैंडीक्राफ्ट किस तरीके से ख़त्म हुआ।
अंग्रेज़ ब्रिटिश टाइम में, अंग्रेज़ी हुकूमत में बहुत बुरे हालात हो गए थे हैंडीक्राफ्ट के, जबकि हैंडीक्राफ्ट की जो मैंने बताया था कि जो वर्ल्ड वाइड रेपुटेशन थी वो बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी की वजह से ये बिल्कुल बर्बाद हो गया। और वो पॉलिसी क्या थी? वो पॉलिसी ये थी कि ब्रिटिश लोगों हुकूमत ने जो यहाँ का रॉ मटेरियल था उसको टैक्स फ्री कर दिया था, यानी कि टैक्स माफ़ कर दिया था। अब जब टैक्स माफ़ कर देंगे तो जाहिर सी बात है जो कच्चा मटेरियल है वो यहाँ से फ्री जाएगा। जब वो फ्री जाएगा तो जाहिर सी बात है कि सारा का सारा जो प्रॉफिट हिंदुस्तान वाले कमाने वाले थे टैक्स से, वो सारा का सारा प्रॉफिट कौन ले गए? अंग्रेज़ ले गए अपने साथ साथ। और जब अंग्रेज़ हमारा सारा फ़ायदा ले गए तो जाहिर सी बात है इंडियन इंडस्ट्री को कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, सारा का सारा फ़ायदा ब्रिटेन उड़ा ले गया। सेकंड पॉलिसी, सेकंड पॉलिसी में उन्होंने टैरिफ फ्री इंपोर्ट कर दिया था। क्या, कौन सा? इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। यहाँ से कच्चा माल फ्री मंगवा कर वहाँ से जो माल, हमारे ही माल से जो उन्होंने प्रोडक्ट बनाया, उस प्रोडक्ट को वापस वो यहाँ पे फ्री में मंगाते थे और हाई रेट में बेचा करते थे। यानी कि हमारे ही माल को हमें बेच दिया और बिना किसी टैक्स के, यानी कि ना तो कोई टैक्स दिया ना तो कोई टैक्स लिया, और दोनों ही टैक्स फ्री करके प्रॉफिट कमा लिया। जैसे कि सिंपल सी बात है कि हमारा माल था, कच्चा माल था, रॉ मटेरियल था, वो अगर यहाँ से टैक्स लग करके जाता तो वो टैक्स का पैसा हमारे देश के infrastructure में काम आता, यहाँ प्रॉफिट कमाया। फिर जब हमारे ही कच्चे माल से उन्होंने प्रोडक्ट बनाया, जैसे यहाँ से लकड़ी, टिम्बर जो होता है, जो लकड़ी कटी हुई होती है उसको टिम्बर कहा जाता है, ये आप सब लोग जानते ही होंगे। तो उस टिम्बर को यहाँ से फ्री भेज दिया ब्रिटेन में। तो जब ब्रिटेन में फ्री जाएगा तो वहाँ पे उसकी कॉस्ट घट जाएगी। जब कॉस्ट घट जाएगी तो जाहिर सी बात है जब वो प्रोडक्ट बनाएंगे उसका तो उसकी कॉस्ट भी कम हो जाएगी। जब उसकी कॉस्ट कम हो गई तो वहाँ से जब उससे चेयर बनाई उन्होंने, उस चेयर को वापस इंडिया में मंगाया और हमें हिंदुस्तानी को ज़्यादा रेट में बेच दिया, तो दोनों जगह प्रॉफिट कमाया। और हमारे हाथ क्या रह गए? खाली के खाली। हम क्या बन गए? बेवकूफ़। वही बेवकूफ़ हम पहले बनते थे, वही बेवकूफ़ हम आज बनते हैं। आज भी हम इंडिया में बहुत सारा टैक्स देते हैं। पूरे वर्ल्ड में अगर हम कंपेयर करें तो हम हाईएस्ट टैक्स पेड पर्सन्स लोग हैं पूरे वर्ल्ड में। 260% टैक्स हम लोग देते हैं, हाईएस्ट टैक्स है। और होल वर्ल्ड में अगर टैक्स की बात करें, कहीं 45%, कहीं 40%, कहीं 30%, हम 260% दे रहे हैं, यानी कि हाफ से भी ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा। ये इतने बुरे हालात हैं। तो इसी वजह से पहले भी डेवलपमेंट में पीछे थे, आज भी डेवलपमेंट में पीछे, आज भी हम पीछे होते जा रहे हैं। गलती हमारी ही है क्योंकि हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। एजुकेशन क्वालिटी में कमी है ना, डिस्क्रिमिनेशन तो आज भी है, पहले अंग्रेज़ों ने कर रखा था, अब हम खुद खुद लोगों ने कर रखा है, वही सेम सिस्टम है। चलिए आगे कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं। The Indian Product starting the losing their domestic as well as foreign market. वही मैंने आपको बताया, जब उन लोगों को सस्ता माल मिलने लगा तो प्रोडक्ट की कॉस्ट भी उनकी घट गई। हमें वही टैक्स के हिसाब से माल मिला करता था तो हमारे इंडियन प्रोडक्ट्स की कॉस्ट बढ़ गई। तो अब एक बात बताइए, जब आप मार्केट में जाते हैं, कच्चा बनियान सिंपल सी बात है, छोटी सी चीज़ है, कच्चा बनियान जब आप ख़रीदने के लिए जाते हैं, नेकर टी शर्ट ख़रीदने के लिए जाते हैं, और एक बाहर रेडी पर बीस बीस रुपये बेच रहा है और एक अंदर मॉल में नाइन्टी रुपीज़ का बेच रहा है, तो कौन सा लोगे? पता है कौन सा लोगे? हमारी सोच क्या है, हम लोग ट्वेंटी रुपीज़ वाला लेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे बाकी पैसे बच रहे हैं और उस पैसों का हम और जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्यों? और हम, हमारे माइंड में पहली चीज़ क्या आती है, अंडर गारमेंट्स है, नीचे तो पहना जा रहा है बनियान, क्या कौन देख रहा है, बस ये सोच कर के हम एक सस्ती चीज़ ख़रीद लेते हैं, महंगी चीज़ पे ध्यान नहीं देते हैं। तो सेम उसी टाइम में भी यही होता होगा, उस टाइम में भी हम लोग सस्ता माल ख़रीदते होंगे, महंगा माल नहीं खरीदते होंगे। सेम आज भी वही कंडीशन है। चाइना का माल इंडिया में इतना ज़्यादा क्यों बिकता है? क्योंकि सस्ता है, अच्छा है, टिकाऊ है नहीं है, इसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन हाँ, सस्ता और अच्छा है, इस वजह से हम लोग चाइना के खिलौने लेने जाओ चाइनीज़, पटाखे लेने जाओ चाइनीज़, पिचकारी लेने जाओ चाइनीज़, उसी तरीके से आजकल के टाइम में तो कपड़े भी चाइनीज़ आ रहे हैं। तो वो क्यों ख़रीदते हैं हम? क्योंकि फ़ाइन क्वालिटी है और सस्ती है और अट्रैक्टिव है। और इंडियन खिलौने, लकड़ी के खिलौने लेने चले जाओ, उसकी कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है। एक छोटी सी कार लकड़ी की ढाई सौ से तीन सौ रुपये की है, और वही चाइनीज़ कार रिमोट वाली भी होगी, अट्रैक्टिव भी होगी, फिनिशिंग भी होगी, चलेगी भी, तो बच्चा वो वाली ख़रीदेगा ये वाली ख़रीदेगा? जाहिर सी बात है बच्चा रिमोट वाली ख़रीदेगा, क्योंकि वो तो लकड़ी की कार है, लकड़ी की कार ख़रीदेगा नहीं। इसी वजह से आज भी ये कंडीशन है, तब भी ये कंडीशन थी। हम लोगों ने टैक्सेस इतने दे दे करके अपनी कॉस्ट को इतना बढ़ा दिया है, अपनी जो प्रोडक्शन है उसको इतना, प्रोडक्शन तो बहुत है लेकिन उसकी जो लागत है, जो उसकी कॉस्ट है, उसको इतना बढ़ा दिया है कि हमारा प्रोडक्ट महंगा बिकने लगा है, बाहर का प्रोडक्ट सस्ता बिकने लगा है, और हम वो वाला प्रोडक्ट ख़रीदते हैं या नहीं ख़रीदते हैं। मोबाइल में ही आ जाइए, थ्री जी तक इंडियन मोबाइल चले, लेकिन four G and five G में मोबाइल कहाँ है इंडिया का? कोई भी मोबाइल नहीं है। वीवो है वो भी बाहर का है, कोरिया का है, ओप्पो है वो भी कोरियन कंपनी है, बाकी चाइनीज़ कंपनी है। बस एक माइक्रोमैक्स हुआ करती थी एक वक्त पे, वो माइक्रोमैक्स जब तक थ्री जी फ़ोन्स थे वो बिक बिकी चली, अब नहीं बिकती। लावा वो भी इंडियन कंपनी थी, वो भी नहीं बिकती। क्यों नहीं बिकती? क्योंकि जो जितनी कॉस्ट में विदेश के मोबाइल फ़ोन हिंदुस्तान में बिक रहे हैं उतनी तो उनकी लागत ही आ जाती है, उतनी तो उनकी कॉस्ट आ जाती है। यानी जितने की हमारा, हमने फोर्टीन थाउजेंड का अगर फ़ोन फोर जी ख़रीदा बाहर का, तो फोर्टीन थाउजेंड यहाँ सिर्फ कॉस्ट कॉस्ट आ रही है। क्यों? क्योंकि मटेरियल महंगा है। तो उन्होंने अपनी कंपनी बंद कर दी। तो इस वजह से जो इंडियन कंपनी है वो पीछे रह जाती है। तब भी यही हाल था, अब भी यही हाल।
अब बात करते हैं हम लोग मॉडर्न की। अब उसी तरीके से ब्लीक ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा था। ब्लीक ग्रोथ इस वजह से था कि ब्रिटिश टाइम में जो मॉडर्न इंडस्ट्री थी उसका भी कोई ग्रोथ नहीं हो पाया था। ब्लीक ग्रोथ उसे कहा जाता है ख़राब ग्रोथ होना। और अगर हम बात करें it was a second half, second half जो यानी कि जो नाइनटीन सेंचुरी का जो सेकंड हाफ था उसमें मॉडर्न जो आपकी इंडस्ट्रीज़ थी वो दूर दूर तक नहीं थी। मॉडर्न इंडस्ट्री किसे कहा जाता है पता है आप लोगों को, बता दूं आपको, जैसे कम्युनिकेशन हो गया और स्टील और आयरन प्लांट्स हो गए, ये तो थे ही नहीं उस पीरियड में। सिर्फ कौन से प्लांट्स हुआ करते थे, क्या हुआ करता था, कॉटन, जूट, टेक्सटाइल, और वो भी सिर्फ कुछ ही स्टेट्स में थी। मे बी अगर कॉटन की मैं बात करूँ तो उस टाइम पे महाराष्ट्र में हुआ करती थी, और अगर मैं जूट की बात करूँ तो बंगाल में हुआ करती थी, और महाराष्ट्र में के बाद अगर तीसरा कोई नंबर आता था तो गुजरात का आता था। और इन दोनों जगहों पर ही अंग्रेज़ों ने अपना रा-, कब्ज़ा किया हुआ था। महाराष्ट्र का जो पोर्ट था वहाँ पे भी इनका कब्ज़ा था, यानी मुंबई पोर्ट पे भी इनका कब्ज़ा था, और सूरत पोर्ट पे भी इनका कब्ज़ा था। यानी कि जो माल हिंदुस्तान से इंडिया का बाहर जाया करता था उस पर इतना टैक्स लगा देते थे कि वो महंगा हो जाता था, बिकता ही नहीं था। और जो माल हम लोग बाहर से मंगाना चाहते थे अपना, यानी कि जो रॉ मटेरियल हम बाहर से मंगाना चाहते थे उसकी कॉस्ट इतनी बढ़ा देते थे कि वो महंगा बनने लगता था। <clears throat> लेकिन अगर हम ट्वेंटिथ सेंचुरी की बात करें तो धीरे-धीरे करके कुछ थोड़े बहुत डेवलपमेंट्स हुए। ट्वेंटी सेंचुरी में एक आयरन स्टील इंडस्ट्री की शुरुआत हुई, जिसको हम आज के टाइम में टिस्को के नाम से जानते हैं, यानी कि टाटा इस iron and steel industry. Tata iron steel company वो कंपनी है जो वर्ल्ड वॉर सेकंड में भी थी, और वर्ल्ड वॉर सेकंड में सबसे ज़्यादा जो आयरन का प्रोडक्शन दिया था, जो सबसे ज़्यादा वेपन्स बनाने के लिए आयरन जिसके पास से गया था, वो टिस्को ही थी। और जब इंडियन इंडस्ट्री ग्रोथ होने लगी तो अंग्रेज़ों के समझ में आने लगा कि अब इंडस्ट्रियों ने ग्रोथ करना शुरू कर दिया इंडिया की, और आने वाले टाइम में हमारा फ्यूचर यहाँ से दी एंड है। और अपनी जान बचाने की वजह से उन्होंने हिंदुस्तान को छोड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें पता था हिंदुस्तान को हम ख़त्म कर चुके, खा चुके जितना खाना था। और फिर वर्ल्ड वॉर सेकंड जब ख़त्म हो गया, जब ब्रिटेन वीक हो गया, कमज़ोर पड़ गया, और जो इंडियन इंडस्ट्री है वो ग्रोथ करने लगी, तो उस टाइम पर नई इंडस्ट्रियों की शुरुआत हुई, जैसे सीमेंट, पेपर, शुगर इंडस्ट्रीज़ की शुरुआत हुई, और तब से आज तक ये इंडस्ट्रीज़ चल रही हैं। उसके बाद अगर हम बात करें इंडस्ट्री की, इंडियन इंडस्ट्री की, तो मशीन इंडस्ट्री उस वक्त पे बहुत कम थी। जैसे मशीन इंडस्ट्री वो होती है जिसमें मशीनें बनती हैं, वो बहुत कम थी। उसी तरीके से रेलवे जो था वो सिर्फ अंग्रेज़ों के फ़ायदे के लिए था, कम्युनिकेशन जो था वो अंग्रेज़ों के फ़ायदे के लिए था। तो इकोनॉमी जो थी वो बहुत ही लिमिटेड रह थी, बहुत ज़्यादा फ़ायदे नहीं थे। उसके बाद सेकंड पॉइंट आता है, अभी तो हमने इंडस्ट्री की बात करी है, foreign Trade की बात करते हैं। <clears throat> इंडिया की अगर हम बात करें तो foreign Trade अंग्रेज़ों के आने से पहले बहुत ज़बरदस्त था। वही पहले की बात ये होती थी, आज भी ये बात होती है, चाहे वो कॉटन है, सिल्क है, वुड है, आयरन है, हर चीज़ में बहुत ज़बरदस्त था। foreign इंडस्ट्री में हमारा बहुत बड़ा होल्ड था, मसाले बहुत जाते थे। अब मसाले अगर मैं आपको बताऊं, जो अरब देश थे, जो गल्फ़ कंट्रीज़ है, जिनके ऊपर आज हम लोग डिपेंडेंट हैं, वो हम लोगों पे डिपेंडेंट थे। सोचो वो इतने आगे निकल गए, हम पीछे रह गए। अरब के लोग हिंदुस्तान से माल ख़रीद करके यूरोपियन कंट्रीज़ को बेचा करते थे और उसमें वो एक तरह से बिचौलिया होता है ना, दलाल जो होता है, ब्रोकर होता है, वो वाला काम किया करते थे कि यहाँ से सस्ता माल ख़रीदा और यूरोप में ले जा करके महंगा करके बेच दिया। और उससे जो फ़ायदा हुआ, उससे जो वो एजेंट बन के फ़ायदा, उससे वो अपने घर के खर्च चलाया करते थे। और वो कहाँ निकल गए और हम कहाँ रह गए, सिर्फ किस वजह से। आज भी डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ है, तब भी डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ थी। बात करते हैं पहले पॉइंट की, next exporter of raw material and importer of finish goods. अगर हम एक्सपोर्टर की बात करें, हम रॉ मटेरियल के बहुत बड़े एक्सपोर्टर माने जाते थे। जितना भी कच्चा माल है वो हिंदुस्तान से ही जाया करता था, इसीलिए तो ये सोने की चिड़िया था। अब तो ये कागज़ की चिड़िया भी नहीं रहा, ख़त्म हो चुका, डेड। और उस वक्त पे बहुत ज़बरदस्त था। आगे की बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट में आता है मोनोपोली। Foreign Trade में जो कंट्रोल था, मोनोपोली था, वो सारा का सारा अंग्रेज़ों ने अपने हाथ में ले लिया था। फिफ्टी परसेंट foreign Trade सारा का सारा अंग्रेज़ों के हाथ में आ गया था हिंदुस्तान का, और पहले सब कुछ हमारे पास था। उसी तरीके से जितने भी बेनिफिट्स हुआ करते थे, जितना भी प्रॉफिट कमाया जाता था, वो सारा का सारा प्रॉफिट अंग्रेज़ अपने एडमिनिस्ट्रेशन को मजबूत करने के लिए लगाते थे। यानी कि जो भी पैसा कमाया जाता था हिंदुस्तान में, और ज़्यादा अपने ऑफिसेज बनाना, और ज़्यादा अपनी फैक्ट्रियाँ लगाना, और उ-, उ-, बाकी का जो पैसा बचता था वो वेपन्स वगैरह ख़रीदने में, यानी कि अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग बनाने में क्या करते थे। आइए चलिए Demographic प्रोफाइल पे आते हैं। Demographic प्रोफाइल देखते हैं उसी पीरियड की। Demographic प्रोफाइल का मतलब है कि देखते हैं कि उस वक्त में हम और कितने ज़्यादा बैकवर्ड थे। इंडस्ट्री में तो हमने पढ़ लिया बैकवर्ड थे, एग्रीकल्चर में भी बैकवर्ड थे, अब ज़िंदगी में आ जाते हैं कि ज़िंदगी कैसी थी। बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों ही बहुत हाई था। बच्चे पैदा भी तो नहीं होते थे और लोग मरते भी तो नहीं थे। एजुकेशन की कमी थी ना, इस वजह से बच्चे पैदा होते थे ना, एजुकेशन का पता था बच्चों की, ना कुछ पता था। बच्चे दुनिया में आते थे, मजदूरी करते थे और मजदूरी करते करते मर जाया करते थे। पहले के पेरेंट ये सपने नहीं देखा करते थे जो पेरेंट आज के देखते हैं, हाय मेरी बच्ची डॉक्टर बन जाए, मेरा बच्चा इंजीनियर बन जाए। भले तुम उनके सपने तोड़ देते हो, वो बात अलग है, लेकिन सपने तो देखते हैं वो, लेकिन उस पीरियड में कोई सपना नहीं देखा जाता था। उस वक्त पे तो ये सोचते थे कि मेरे अगर सात बच्चे हैं तो सात बच्चे दो दो रुपए एक एक आना कमा लें और उससे दो वक्त ही रोटी मिल जाए, बस ये थी पॉलिसी और कुछ नहीं थी। इसलिए बच्चे ज़्यादा होते थे कि अगर एक बच्चा होगा तो एक ही आना घर में आएगा, सात बच्चे होंगे तो सात आने घर में आएंगे, सात आने से दो वक्त की रोटी मिल जाएगी। अब डेथ रेट ज़्यादा क्यों था? आप कह रहे हैं कि सर आपने बताया कि बर्थ रेट बहुत ज़्यादा था, वो इस वजह से था। डेथ रेट क्यों ज़्यादा? डेथ रेट इसलिए ज़्यादा था कि जब डॉक्टर नहीं बनेंगे तो इलाज कहाँ से करेंगे? बीमारी इतनी थी, इलाज नहीं था, डेथ हो रही थी। आप खुद ही देख लो आज के पीरियड में, कोरोना पीरियड में, कोविड पीरियड में, इतने डॉक्टर, इतनी हेल्थ सिस्टम, इतना infrastructure होने के बावजूद इतनी डेथ हो गई। क्यों हो गई भाई? ऑब्वियसली पॉपुलेशन ज़्यादा है, कहाँ तक कंट्रोल होगा, कैसे कंट्रोल होगा? कह तो रहे हैं हम, गवर्नमेंट को कह रहे हैं, डॉक्टर्स को कह रहे हैं, लेकिन कभी डॉक्टर जहाँ पे खड़ा हुआ है उस जगह जाकर के खड़े होकर के देखो कंडीशन क्या है, सोचो उनकी पोजीशन पे जाके देखो। हम तो डर के मारे अपने घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, वो तो डेली वहीं पे जा रहे हैं जहाँ पे कोविड के पेशेंट है, तो सोचो उनकी कंडीशन क्या होगी, उनकी जो मेंटलिटी सिचुएशन है वो क्या होगी। हम लोग तो यहाँ से घर से हाय हमारा बच्चा बीमार हो जाएगा, हाय ये हो जाएगा, हाय वो हो जाएगा, हाय काम पे ना जाओ, हाय ये ना जाओ। अरे वो तो वहाँ पे पूरे दिन उनके पास बैठे हुए हैं, तो उनकी कंडीशन क्या होगी, वो कितना डिप्रेशन में होते होंगे, वो कभी नहीं सोचेंगे। हाँ बस ये सोचेंगे हाँ भाई ना सरकार कुछ कर रही ना डॉक्टर कुछ कर रहा है। ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट भी बहुत काम कर रही है, डॉक्टर्स भी बहुत काम कर रहे हैं। तो अगर मैं आपको बात बताऊं तो 48 एंड 40 पर थाउजेंड, यानी कि 1000 लोगों में सिर्फ 48 टू 40% लोग ही जिंदा रह पाते थे। अब बातें, बात करते हैं इन्फेंट मोरालिटी रेट की। इन्फेंट मोरालिटी रेट का मतलब है डेथ रेट जो थी वो कैसी थी। डेथ रेट जो थी वो 1000 अगर लीव है, ब-, ब-, जिंदा है एक साल के अंदर, तो उसमें मरने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा हाई थी। लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट की अगर हम बात करें तो आज के टाइम में 69 की एज तक हम लोग आराम से जी लेते हैं हिंदुस्तान में, 68, 69, 70 तक आराम से जी लेते हैं। लेकिन उस पीरियड में सिर्फ 44 ईयर तक ही लोग जी पाते थे। 44 के बाद इतनी कमज़ोरी आ जाती थी, इतनी वीकनेस आ जाती थी कि इंसान 50 का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाता था और निकल जाता था ऊपर। अब हम, आप कहते हैं कि सर हमारे तो ग्रैंड पेरेंट, हमारे दादा दादी तो काफ़ी लंबे टाइम तक रहे, तो आप बेटा खुश नसीब हो कि आपके घर में अच्छा खाने को मिलता था। वो गांव में जा कर के देखो कई जगह ऐसे हालात थे कि खाने तक को नहीं था। लिटरेसी रेट की बात करें, आय हाय लिटरेसी रेट का तो बहुत ही बुरा हाल था। लिटरेसी रेट सिर्फ 16% थी, सिर्फ 16%, यानी कि 16% लोग पढ़े लिखे थे। और अगर महिलाओं की, वुमेन्स की बात करें तो वो तो और भी बदतर हालत में थी, सिर्फ 7% वुमेन पढ़ी लिखी थी। और पढ़ी लिखी का मतलब समझ रहे हो, ये नहीं ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट, पढ़ी लिखी का मतलब है जिनको, अगर हम इंडिया के हिसाब से बात करें, अगर हम इंडिया के लॉ के हिसाब से बात करें, तो जिस इंसान को पढ़ना, यानी कि सिर्फ हिंदी पढ़नी और लिखनी ही आती है तो वो पढ़ा लिखा माना जाता है, भले ही उसके पास टेंथ की या एट्थ की मार्कशीट हो या ना हो, बस वो पढ़ा लिखा। तो ये सोलह परसेंट वो लोग थे कि जिनको सिर्फ बोलना और लिखना आता था, और सात परसेंट थी वुमेन्स थी। तो सोचो इसके अंदर टेंथ वाली कितनी होंगी और ग्रेजुएशन वाली कितनी होंगी। अब आता है ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर। ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर भी बहुत अलग ही था, अलग यूँ था, सेवेंटी टू परसेंट लोग प्राइमरी सेक्टर थे, यानी कि सिर्फ क्या काम क्या करते थे, खेती क्या करते थे। और खेती भी कौन सी, सब्सटेंशियल फार्मिंग। सब्सटेंशियल फार्मिंग कौन सी होती है पता है? सिर्फ अपने लिए ही फार्मिंग करना। कॉमर्शियलाइज तो अंग्रेज़ों ने किया आकर, अब ऐसा नहीं है कि अंग्रेज़ों ने सारे ही बुरे काम करे, कुछ अच्छे भी करे। ये जो आज हम फार्मिंग से पैसा कमा रहे हैं ये अंग्रेज सिखा करके गए। सेकेंडरी सेक्टर की बात करें, सेकेंडरी सेक्टर यानी कि इंडस्ट्रीज, टेन परसेंट इंडस्ट्री थी सिर्फ इंडिया में, और टर्शरी सेक्टर तो सुबहान अल्लाह थी, सेवनटीन परसेंट लोग ही सिर्फ जॉब किया करते थे, बाकी को तो पता ही नहीं था जॉब होती क्या है। और अगर मैं और कंट्रीज़ की बात करूँ तो आपके तो होश उड़ जाएंगे। आइए और कंट्रीज़ की भी बात करते हैं। ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर में अगर हम प्राइमरी सेक्टर की बात करें तो सिर्फ जापान और यूएसए के लोग और जर्मनी के लोग फोर टू ट्वेल्व परसेंट लोग ही प्राइमरी प्रोडक्ट्स का ग्रोथ किया करते थे, और इंडिया सेवेंटी टू परसेंट किया करता था। industrial sector पे आ जाइए, आइए, इंग्लैंड में फोर्टी परसेंट इंडस्ट्रीज थी उस पीरियड में, यूएसए में थर्टी टू परसेंट थी, चाइना में ट्वेंटी एट परसेंट थी, जापान में थर्टी नाइन परसेंट थी, और इंडिया की हालत बताऊं सिर्फ नाइन परसेंट ही इंडस्ट्रीज थी। क्यों थी भाई? क्योंकि हम लोग तो अंग्रेज़ों पे डिपेंडेंट थे, आज चाइना पे डिपेंडेंट है, तब अंग्रेज़ों पे डिपेंडेंट थे। अब आते हैं हम insufficient transitions from agriculture to industry. अगर हम बात करें वर्कफोर्स की, एग्रीकल्चर की बात करें तो इकोनॉमिक लेवल में हम लोगों के, हम लोग बहुत पीछे थे। बहुत पीछे क्यों थे? क्योंकि बहुत लंबा गैप आया एग्रीकल्चर में infrastructure आने में, क्योंकि अंग्रेज़ों ने सिर्फ एग्रीकल्चर से लिया लिया दिया कुछ नहीं। अब देने की अगर हम बात करें, यानी कि infrastructure की हम बात करें, तो infrastructure तो नाइनटीन फिफ्टी वन के बाद आया। नाइनटीन फिफ्टी वन में भी सिर्फ हमारी हुकूमतों ने यही सोचा कि किस तरीके से हमें आगे के वर्क करने हैं। फिर फाइव ईयर प्लान्स बनाए गए, तब जा कर के थोड़ा एग्रीकल्चर में काम किया, फिर थोड़ा इंडस्ट्रीज़ में काम किया, तब जा कर के हम आगे आए। अब आइए infrastructure की बात। infrastructure के अगर हम एलिमेंट्स देखें तो दो एलिमेंट्स होते हैं, एक इकोनॉमिक एलिमेंट और एक सोशल एलिमेंट। इकोनॉमिक में transport, communication, banking, power, energy. Energy के तो आपको पता ही है, आज भी इंडिया में कई सारे ऐसे गांव हैं जहां पर लाइट नहीं है, जिनको पता नहीं है लाइट होती क्या है। कई गांव ऐसे हैं जहां पे आज भी सड़कें नहीं हैं। कई गांव ऐसे हैं जहां पे आज भी कनेक्ट कनेक्टिविटी नहीं है। आज भी कई गाँव ऐसे हैं जिनको पता नहीं है बैंक होता क्या है। और सोशल चेंज की बात करें तो एजुकेशन, हेल्थ, हाउसिंग ये पता ही नहीं थे। हिंदुस्तान में अंग्रेज ब्रिटिश पीरियड में सेवेंटी परसेंट लोग गाँव में रहा करते थे, सिर्फ थर्टी परसेंट लोग शहरों में रहते थे। बल्कि भी मैंने ज़्यादा ही ना बता दिया, सिर्फ ट्वेंटी या सिक्सटीन परसेंट ही होंगे। अब बात करते हैं element of infrastructure change during the British rule may be describe as under. बात करते हैं रेलवे की। 1850 में हिंदुस्तान में रेलवे आया। रेलवे को अंग्रेज़ों ने इंट्रोड्यूस किया। अब इंट्रोड्यूस करने की वजह आप कह रहे होंगे हाय ब्रिटिश ने तो बहुत अच्छा काम कर दिया, आज हम रेल में घूम रहे हैं। अरे तुम्हारे लिए नहीं किया था उन्होंने, वो तो अपना माल हिंदुस्तान से बाहर इजी वे में चला जाए, यानी कि प्राइमरी प्रोडक्ट्स एक जगह से दूसरी जगह आराम से चले जाए उनकी इंडस्ट्री तक, ताकि जल्दी जल्दी माल बने और जल्दी जल्दी बिके, जल्दी जल्दी प्रॉफिट आए, मुनाफा आए। और ऐसे ही जो बाहर से माल आता था, जो बाहर से गुड्स आता था, वो भी जल्दी जल्दी आए और हिंदुस्तान में जल्दी जल्दी बिके और हम जल्दी जल्दी दूसरा माल मंगाए। इस वजह से रेल बनाई थी, आपके लिए नहीं बनाई थी कभी आप सोच रहे हो। फिर आती है पोर्ट्स की बात। पोर्ट की अगर हम बात करें तो पोर्ट्स में भी उन्होंने पोर्ट इसलिए बनाए ताकि जो एक्सपोर्ट होता था हिंदुस्तान से, अंग्रेज़ जो एक्सपोर्ट करते थे अपने माल को, वो पोर्ट के ऊपर ही एक वेयर हाउस बनाया, वहाँ पे अपना माल रखा, फटाफट जहाज़ में लादा और भेज दिया। अब आप कहेंगे चलो सर पोस्ट और टेलीफोन तो दे गए, वो भी तुम्हारे लिए नहीं था। पोस्ट और टेलीफोन, टेलीग्राम इसलिए होता था ताकि माल की डिलीवरी का पता चल जाए कि माल की डिलीवरी हो गई या नहीं हो गई, और पेमेंट जल्द से जल्द वापस आ जाए और हम नोट लिख करके भेज दे, भाई हमने माल भेजा, पैसे भिजवा दे, ताकि हम जल्द से जल्द अपनी यहाँ एक और कोठी बना सके हिंदुस्तान में। आज भी लाल किला जब देखने जाओगे ना, तो लाल किले में जब ग्राउंड में खड़े होगे लाल किले के, तो ज़रा लेफ्ट साइड में गर्दन घुमा करके देखना, अंग्रेज़ों की बहुत बड़ी कोठी बनी हुई है। आज भी वो अपनी छाप छोड़ के गए हुए हैं हिंदुस्तान में। और जिस पार्लियामेंट में हम लोग बैठ रहे हैं वो भी इन्होंने ही बनाई थी, वो अपने लिए बनाई थी, आपके लिए नहीं बनाई थी, ताकि इनके अधिकारी अपने अधिकारी एसी रूम में आराम से बैठ सकें। आइए बात करते हैं हम लोग आगे की। रोड की बात करें, रोड भी उन्होंने बनवाए थे। रोड इसलिए बनवाए थे ताकि वो गड्ढों में ना, उनकी जो गाड़ियाँ हैं गड्ढों में ना दब सकें, आराम से वो लोग जाएं, ईजिली वो जाएं। ठीक है, इस तरीके से उन लोगों ने डेवलपमेंट तो किए, लेकिन डेवलपमेंट सिर्फ अपने लिए करे, आप लोगों के लिए नहीं करे। ठीक है, अब ब्रिटिश के कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी थे। पॉजिटिव इम्पैक्ट्स ये थे कि वो उन्होंने भले ही कॉमर्शियल फार्मिंग अपने फ़ायदे के लिए की हो, लेकिन आज के टाइम में हम उसी रूल्स को फॉलो करके प्रॉफिट कमाते हैं। भले ही उन लोगों ने रेलवे और टेलीग्राम अपने लिए बनाया हो। लेकिन आज रेलवे में जो जॉब्स हैं वो इस वजह से है क्योंकि रेलवे हिंदुस्तान में स्टैब्लिश बहुत पहले हो गया था। सबसे ज़्यादा लोग हिंदुस्तान में रेलवे में ही काम करते हैं आज के टाइम में, सबसे ज़्यादा लोग, मिनिमम ट्वेंटी लाख लोग रेलवे के अंदर जॉब करते हैं। सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है रेलवे। उसके बाद अगर हम बात करें एक्सचेंज सिस्टम, एक्सचेंज सिस्टम यानी कि, अ, मोनेरिटी सिस्टम ऑफ एक्सचेंज, ये जो सिस्टम है, जो बार्टर सिस्टम आपको याद हो वो सिस्टम है कि एक माल लेकर के दूसरा माल दे देना, यानी माल से माल बदल लेना और प्रॉफिट कमा लेना, ये सारे काम वही सिखा करके गए। इसके बाद आता है रेलवे के पॉजिटिव इम्पैक्ट और नेगेटिव इम्पैक्ट। पॉजिटिव इम्पैक्ट मैंने आपको बता ही दिया, वही था कि डोमेस्टिक मार्केट में का एक्सपेंशन होना, जल्द से जल्द माल पहुंचना। दूसरा, अ, एग्रीकल्चर का जो कमर्शियलाइजेशन हुआ था, उस माल को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। तीसरा, डिस्टेंस जो ज़्यादा था कि एक जगह से दूसरी जगह जाना मुश्किल था, वो आराम से हो जाए। उसी तरीके से जो फूड ग्रेन्स थे वो अलग एक कंट्री से दूसरी कंट्री, एक एरिया से दूसरे एरिया में चल जाए। लेकिन इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी थे। नेगेटिव इम्पैक्ट क्या थे कि जो प्राइमरी गुड्स था या जो प्राइमरी जो सेक्टर था वहाँ पे एक्सप्लोटेशन बहुत ज़्यादा था। वहाँ पे जो इंडियन माल था उसकी सप्लाई कम होती थी और ब्रिटेन माल की सप्लाई ज़्यादा होती थी। दूसरा क्या डिस्क्रिमिनेशन था? दूसरा डिस्क्रिमिनेशन ये था कि जो फिनिश गुड्स बाहर से आया करता था उस माल को वो लोग जल्द से जल्द विदेश से मंगा लिया करते थे हमारे माल को, और हिंदुस्तान में जल्द से जल्द बेच दिया करते थे, जिससे हमारा माल कम बिकता था और उनका माल ज़्यादा बिकता था। अब हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। indian economy का फर्स्ट चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। जिन लोगों ने, जिन बच्चों ने, जिन जिसने भी इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको पहले ही बता दूं, इससे पहले इस चैप्टर के टू पार्ट हैं, एक इंट्रोडक्शन है और एक आपका एग्रीकल्चर सेक्टर है। इसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया। पहले पार्ट में इंट्रोडक्शन दिया, दूसरे पार्ट में मैंने आपको, अ, डिटेल्स बताई एग्रीकल्चर की, और तीसरे पार्ट में इंडस्ट्रियल एंड infrastructure का हमने, अ, डिस्क्रिप्शन पढ़ा, डिटेल्स पढ़ी। अब ये चैप्टर ख़त्म हो गया है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत thank you कि आपने मेरे इस वीडियो को देखा। और अगर आपको मेरी वीडियो वाकई में पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और उसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आपको मेरी वीडियो वाकई में पसंद आ रही है तो मेरा हौसला बढ़ाने के लिए आप लोग अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करें और बोलें उनको कि shahrukh sir जो है उनका एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छा है, आप बातों ही बातों में हर चीज़ समझ जाएंगे, सिर्फ आपको कान में ईयरफोन लगाने हैं और मेरी बातें सुननी है और मेरे नोट्स को जो मैंने आ-, यहाँ पे वीडियो में दिखाए हैं इन नोट्स के स्क्रीनशॉट्स लेकर के कॉपी डाउन करना है बस, और आपकी indian economy रेडी हो जाएगी। और क्लास ट्वेल्थ में आप नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स गेन कर जाएंगे। और कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी इशू हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाएं और वहाँ पे मुझसे बात कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं। Okay, bye bye, tata.